सभी महानुभावों को मेरा सादर जय जिनेन्द्र। 128 नंबर के श्लोक में, जैसे कि पिछले श्लोकों में हमने बताया, हमने देखा कि आहार को किस प्रकार से त्यागा जाता है संलेखना में, वो विधि बताई। और वहाँ पर पहले अन्न का त्याग करके फिर जो पेय पदार्थ हैं, दूध है है ना, गरिष्ठ जो पेय पदार्थ होते हैं, दूध, लस्सी आदि, उनको आहार में सम्मिलित किया गया, अन्न का त्याग किया। और फिर उनका भी त्याग करके खरपान बताया था, गर्म पानी, छाछ आदि का सेवन किया जाता है, फिर बाद में उसका भी त्याग किया जाता है। तो इस श्लोक में ये बताया है कि अंत में खरपान का भी त्याग करके और शरीर को शांतिपूर्वक त्याग किया जाता है। तो चलिए श्लोक को पढ़ लेते हैं और जो अगला श्लोक आएगा उसमें जो संलेखना के अतिचार हैं उनको समझाया है। तो चलिए श्लोक का उच्चारण कर लेते हैं पहले। खरपान हाप नामपि, खरपान हाप नामपि कृत्वा कृत्वोपवासमपि शक्त्या। खरपान हाप नामपि कृत्वा कृत्वोपवे कृत्वोपवासमपि शक्त्या। पंच नमस्कार मनास्तनुम पंच नमस्कार मनास्तनुम त्यजेत सर्वयत्नेन, तनुम त्यजेत सर्वयत्नेन। पूरा श्लोक पढ़ते हैं। खरपान हान माप, फिर से पढ़ते हैं। खरपान हाप नामपि कृत्वा कृत्वोपवे कृत्वोपवासमपि शक्त्या पंच नमस्कार मनास्तनुम त्यजेत सर्वयत्नेन। क्या है इसका अर्थ? इसमें कहते हैं कि खरपान हाप नामपि, खरपान हाप नाम अपि, खरपान हाप नाम अर्थात जो छाछ इत्यादि है उसका भी त्याग करके, गर्म पानी और छाछ का जो हम सेवन कर रहे थे उसका भी त्याग करके, कृत्वा मतलब करके, फिर कृत्वोपवासम अपि शक्त्या, शक्त्या अर्थात शक्ति के अनुसार उपवासम अपि कृत्वा, यहाँ पर निकलेगा कृत्वा धन उपवासम, उपवास भी करके पंच नमस्कार मनाह, पंच नमस्कार को मन में धारण करते हुए, अर्थात अपने मन को पंच नमस्कार युक्त बनाते हुए। पंच नमस्कार युक्त कहने का मतलब पंच नमस्कार नमोकार मंत्र जपते हुए, मन में ध्यान करते हुए, उसका स्मरण करते हुए, तनुम अर्थात शरीर को त्यजेत, छोड़े या छोड़ना चाहिए, सर्वयत्नेन सभी प्रकार के प्रयत्न करके, या फिर बड़ी ही उत्साह के साथ, अच्छे मन के साथ। तनुम त्यजेत, शरीर को छोड़ना चाहिए। पंच नमस्कार मना, पंच नमस्कार मंत्र अर्थात णमोकार मंत्र का मन में बार बार स्मरण करते हुए। तो इसका और अच्छे से डिटेल में थोड़ा सा नीचे अपन समझ लेते हैं कि बाद में उस गर्म जल का भी त्याग करके, छाछ आदि का सबका त्याग करके और शक्ति का उल्लंघन ना करता हुआ एक दो तीन दिन आदि का उपवास करके अंत में व्रत संयम, चारित्र तथा ध्यान विषयक धारणा आदि सभी कार्यों में तत्पर रहता हुआ पंच नमस्कार मंत्र की आराधना में अपना मन लगावे। अंत में बड़ी सावधानी से शरीर का त्याग करे। ये है। विशेषार्थ में बताया है कि पूर्व श्लोक में जिस प्रकार आहार त्याग आदि का क्रम बतलाया था, उसका इस श्लोक में समारोप करते हुए अंत में गर्म जल का भी त्याग करे, ऐसा इसमें समझाया है। और अपनी शक्ति हो उसके अनुसार उपवास का नियम लेवे कि चारों प्रकार के आहार जल का त्याग और व्रत संयम आदि की रक्षा करता हुआ पंच नमस्कार मंत्र में अपना उपयोग स्थिर करे। मन में पंच नमस्कार का ही हमेशा जप करता रहे, ध्यान करता रहे। अंत में समता भाव से शरीर का परित्याग करे। शरीर त्याग के साथ ही संलेखना विधि भी पूर्ण होती है। चलिए अगले श्लोक की ओर बढ़ते हैं और इस श्लोक में पांच प्रकार के अतिचारों का वर्णन किया गया है, तो उच्चारण कर लेते हैं। जीवित मरणा संशय, जीवित मरणा संशय भयमित्र स्मृति निदान नामानः, भयमित्र स्मृति निदान।
जीवित मरणा संशय, जीवित मरणाशंसे भय मित्र स्मृति निदान नामानः संलेखनातिचाराः पंच जिनेन्द्रैः समादिष्टाः। पांच प्रकार के अतिचार बताए हैं। कौन से? जीवित मरणा संशय, ये दो हैं एक साथ, इसलिए द्विवचन का प्रयोग किया है। जीवित आशंसे और मरण आशंसे। आशंसे अर्थात इच्छा करना, जो जीवित आशंसा अर्थात जीने की इच्छा करना, मरणाशंसा अर्थात मरने की इच्छा करना, भय करना, मित्र स्मृति मित्रों का स्मरण हो आना, और निदान अर्थात आगामी समय में भोगों जो मिल सकते हैं तपस्या के प्रभाव से, उनके बारे में सोचना, उनकी इच्छा करना, ये पांच अतिचार नामाना नाम के संलेखनातिचारा संलेखना अतिचार पंच जिनेन्द्र समादिष्टा, जिनेन्द्र भगवान ने समादिष्टा अर्थात कहे हैं। जिनेन्द्र भगवान के द्वारा ये पांच प्रकार के संलेखना के अतिचार कहे गए हैं। तो अब ये पांच अतिचार क्या हैं, तो सीधे अपन अर्थ की ओर चलते हैं, ज़्यादा अच्छे समझ में आ जाएगा। संलेखना धारण कर ऐसी इच्छा रखना कि मैं कुछ समय तक और जीवित रहता तो अच्छा होता, यह जीविता संशा नाम का अतिचार है। क्षुधा तृषा आदि की पीड़ा होने पर ऐसी इच्छा रखना कि मेरी मृत्यु जल्दी हो जाती है, हो जाती तो अच्छा होता। ले लिया है तो अब ये विचार आना कि अरे थोड़ी और देर, थोड़े और दिनों तक जीवित रहते तो अच्छा रहता। तो इस प्रकार की बातें सोचना ये जीवित संशा है। और मरणा संशा, बहुत कष्ट हो रहा है, जल्दी मृत्यु हो जाए तो ज़्यादा अच्छा है, ये मरणा संशा है। यही लोक भय और परलोक भय की अपेक्षा से दो प्रकार के भय हैं कि जैसे मैंने संलेखना धारण की तो है, परंतु मुझे भूख प्यास आदि की पीड़ा अधिक समय तक तो सहन नहीं करनी पड़ेगी, ऐसा भय होना है ना कि जल्दी चले जाएं तो सही है, नहीं तो बहुत दिनों तक यदि भूख प्यास सहन करना पड़ेगा तो डर लगेगा उससे, डर लगना। और उसी प्रकार से ये भी सोचना कि इस प्रकार के दुर्धर कठिन अनुष्ठान के करने से परलोक में विशिष्ट फल होगा या नहीं, ऐसा भय रखना परलोक भय है। ये परलोक भय क्या कि भाई जो हम इतना तपश्चरण कर रहे हैं इसका कुछ फल मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इस इस प्रकार का सोचना भी क्या है, परलोक भय है। फिर फिर बाल्य आदि अवस्थाओं में फिर मित्रों का बार बार स्मरण करना मित्र स्मृति नाम का अतिचार है। अब याद आ रहा है बार बार कि देखो उनके साथ खेले थे, अब जाएंगे छोड़ करके, तो ये अतिचार है। आगामी भोग आदि की आकांक्षा रखना निदान नाम का अतिचार है कि अब इतना सब कुछ किया है, इतनी तपस्या की है, इतना व्रत नियम पालन किया है, तो इसका मुझे फल भी मिलना चाहिए, स्वर्गों में जन्म होना चाहिए, तो ये सब अतिचार है। तो जिनेन्द्र भगवान ने संल्लेखना के पांच अतिचार परमागम में कहे हैं। पांच प्रकार के अतिचार आचार्य आचार्य श्री उमा स्वामी महाराज ने तत्वार्थ सूत्र में भी कहे हैं। तो चार अतिचार तो ज्यों के त्यों हैं, एक अंतर है। देखिए ये सूत्र है, जीवित मरणा संसार मित्रानुराग सुखानुबंध निदानानि। तो जीवित आशंसा, मरणाशंसा, मित्रानुराग है ना, ये तो है। और सुखानुबंध और निदान, निदान भी है, बस सुखानुबंध जो है ये दिया है तत्वार्थ सूत्र जी में, और समंतभद्र स्वामी ने भय दिया है। ठीक है, तो ये दोनों में अंतर है, बाकी तो सेम वही है। यहाँ सुखानुबंध का मतलब है कि पहले भोगे हुए भोगों का स्मरण करना, वो सुखानुबंध है। ठीक है, बाकी तो वो चार वही की वही है। तो चलिए आज के इस कक्षा को हम समाप्त करते हैं। जय जिनेंद्र।